नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। 16 नवंबर 2019 को लिया गया HTET, HTET उसका ये पीजीटी यानी लेवल 3 का पेपर है, सी सीरीज का, जिसे हम उनकी ऑफिशियल आंसर की से मैच करके आपके सामने यहाँ पे पेश करेंगे। सारे आंसर्स हाईलाइट कर रखे हैं तो उन्हें देखते जाइएगा। साथ में मैं आपको ये बता दूं दोस्तों, यदि आपका किसी का भी नेट का एग्ज़ाम है अभी दिसंबर में, उनको ये पूरा पेपर देख लेना चाहिए, क्योंकि इसमें public administration plus political science दोनों के ही क्वेश्चंस का लेवल काफ़ी अच्छा है। तो नेट की परीक्षा वालों के लिए ये पेपर काफ़ी लाभदायक हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों और इस पेपर को आपके सामने रखते हैं HTET की ऑफिशियल आंसर की के हिसाब से। देखिए पहला प्रश्न क्या पूछा गया है, टोटल 60 क्वेश्चन है इसमें। निम्नांकित में से मुख्य प्रशासक के कार्य कौन से हैं? प्रशासकीय नीति को निर्धारित करना, निर्देश व आदेश देने का अधिकार, समन्वय करना, प्रशासन की प्रतिष्ठा की रक्षा करना। तो राइट आंसर है दोस्तों इसमें फोर्थ ऑप्शन यानी ए बी सी डी चारों, मतलब मुख्य प्रशासक जो होगा वो प्रशासकीय नीति निर्धारित भी करेगा, निर्देश व आदेश देने का अधिकार भी रखेगा, समन्वय भी करेगा और प्रशासन की प्रतिष्ठा की रक्षा भी करेगा। ठीक है, प्रश्न नंबर 92 यानी सेकंड इसमें, अप्रैल 2018 में भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? तो ये किया गया दोस्तों स्टॉकहोम में। ठीक है, अप्रैल 2018 में भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? स्टॉकहोम में। 93, लोक प्रशासन एक नैतिक कार्य है और प्रशासक एक नैतिक अभिकर्ता है। तो ये किसका कथन है? ये है ऑर्डर टीड का। ठीक है, मैंने जो लोक प्रशासन पढ़ाई थी सेकंड ग्रेड में, उसमें ये मैंने प्रश्न डाला भी हुआ है। ठीक है, तो लोक प्रशासन एक नैतिक कार्य है और प्रशासक एक नैतिक अभिकर्ता है, ये ऑर्डर टीड का कथन है। ठीक है, चलिए प्रश्न number 94, the decline of American power ये पुस्तक किसकी है, इसके लेखक कौन है? तो ये है इमैनुअल वालरस्टीन। इमैनुअल वालरस्टीन इसमें सही आंसर है, the decline of American power. ठीक है, प्रश्न नंबर 95, टेरिटरी अथॉरिटी राइट्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है सेस्किया सेजन। ऑप्शन नंबर 2 इसमें सही है। टेरिटरी अथॉरिटी राइट्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है सेस्किया सेजन।
प्रश्न नंबर 96, निम्नांकित में से किस विचारक ने यह तर्क दिया कि नौकरशाही रोजमर्रा की जिंदगी में सरकारी नियंत्रण को इस हद तक बढ़ाने में दिलचस्पी रखती है कि प्रत्येक नौकरशाही समाज के अधिनायकवादी समाज में बदलने का खतरा उत्पन्न हो जाता है? तो ये कथन है दोस्तों, ये तर्क किसने दिया? हेयक ने या हायक जो भी लिख रखा है इन्होंने, ठीक है। इंग्लिश वर्जन माना जाता है यदि आपको कहीं भी त्रुटि नजर आ रही है तो, तो हायक का कथन है ये, हायक का तर्क है नौकरशाही के लेकर। प्रश्न नंबर 97, निम्नांकित में से किस या कौन से विचारक विचारकों ने अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की आवश्यकता के संदर्भ में जटिल अंतर्निर्भरता का विचार प्रस्तुत किया? तो इसमें है ऑप्शन नंबर एक ही सही, किहोन एवं जोसेफ नॉय। किहोन एवं जोसेफ नॉय ने अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की आवश्यकता के संदर्भ में जटिल अंतर्निर्भरता का विचार प्रस्तुत किया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, प्रश्न नंबर 98, निम्नांकित में से कौन से देश जी फिफ्टीन के सदस्य हैं? ऑप्शन है आपके मैक्सिको, चिली, ईरान, श्रीलंका। तो देखिए इसमें ये चारों ही है, इसलिए ऑप्शन नंबर 4 सही हो जाता है। तो मैक्सिको, चिली, ईरान, श्रीलंका और जहां तक मैं आपको बता दूं भारत भी जी फिफ्टीन का सदस्य है। प्रश्न नंबर 99, निम्नांकित में से किसने एल्टन मेयो के कार्य एवं मानव संबंध अभिगम को गाय समाजशास्त्र के रूप में परिभाषित किया? ठीक है, किसने किसने किया ये कि एल्टन मेयो के कार्य एवं मानव संबंध अभिगम को गाय समाजशास्त्र के रूप में परिभाषित किया? डेनियल बेल ने। ऑप्शन नंबर 2 इसमें सही है, गाय समाजशास्त्र, काउ सोशियोलॉजी कहा, ठीक है। प्रश्न नंबर 100, निम्नांकित में से किस विचारक ने पर्यावरणवाद से संबंधित गाया प्राकल्पना को सूत्रबद्ध किया? ये है जेम्स लवलॉक। ऑप्शन नंबर 1 ही इसमें सही हो जाता है। प्रश्न नंबर 101, निम्नांकित में से किसने उभरते विश्व को मैक वर्ल्ड के रूप में चित्रित किया? यह है बेंजामिन बार्बर। तो बेंजामिन बार्बर ने उभरते विश्व को मैक वर्ल्ड के रूप में चित्रित किया। प्रश्न नंबर 102, भारत और बांग्लादेश ने 25 वर्षों की अवधि के लिए मित्रता और शांति की संधि पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए? तो ये है ऑप्शन नंबर 2, 1972 में, 1972 में। Morality and administration in democratic government इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो पॉल एच एप्पलबी इस पुस्तक के लेखक हैं। Morality and administration in democratic government, Paul H Appleby. ध्यान में रखिएगा, ये प्रश्न सारे महत्वपूर्ण होते जा रहे हैं। जापान को वैश्विक असैनिक शक्ति के रूप में किसने परिभाषित किया? ग्लोबल सिविलियन पावर, ये किया योची फुनाबाशी ने। योची फुनाबाशी ने जापान को वैश्विक असैनिक शक्ति के रूप में परिभाषित किया। 105 जनवरी 2019 में भारत की राजकीय यात्रा करने वाली एरना सोलनबर्ग किस देश की प्रधानमंत्री हैं? तो वो है दोस्तों नॉर्वे की। ठीक है, एरना सोलनबर्ग सोलबर्ग जनवरी 2019 में भारत की राजकीय यात्रा पे आई और ये किस देश की प्रधानमंत्री हैं? नॉर्वे की। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 106, जे डब्ल्यू फेशलर के अनुसार केंद्रीकरण या विकेंद्रीकरण को निर्धारित करने वाला तत्व नहीं है। इनमें से प्रश्न पे ध्यान देना है। उत्तरदायित्व का तत्व, प्रशासकीय तत्व, कार्यात्मक तत्व या भावात्मक तत्व। तो इसमें भावात्मक तत्व जे डब्ल्यू फ्लेशलर के अनुसार केंद्रीकरण या विकेंद्रीकरण का तत्व नहीं है, जबकि ये तीनों हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर 107, द्वितीय भारत अफ्रीका फोरम समिट का आयोजन किस शहर में किया गया था? तो आदिस अबाबा। आदिस अबाबा। सारे प्रश्न ऑफिशियल आंसर की के हिसाब से बताए जा रहे हैं। Latin America nuclear weapons free zone संधि को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है तलतेलोल्को की संधि। ठीक है, प्रश्न नंबर 109, दलित मजदूर किसान पार्टी के संस्थापक कौन थे? चरण सिंह। चरण सिंह ने स्थापित की थी दलित मजदूर किसान पार्टी। प्रश्न नंबर 110, निम्नांकित में से किस विद्वान ने परमाणु प्रतिशोधी खतरे को लौकिक धोखा, कॉस्मिक ब्लफ कहा? तो ये कहा जॉर्ज बॉल ने। जॉर्ज बॉल ने परमाणु प्रतिरोधी खतरे को लौकिक धोखा कहा। ठीक है, कॉस्मिक ब्लफ, जॉर्ज बॉल। प्रश्न नंबर 111, निम्नांकित में से किसने लिंकिंग पिन मॉडल के विचार को विकसित किया? तो ये है रेनसिस लिकर्ट महोदय ने लिंकिंग पिन मॉडल के विचार को विकसित किया था। प्रश्न नंबर 112, निम्नांकित में से किस विद्वान ने वैश्विक मुक्ति परकता, ग्लोबल रेशनलिटी के विचार को प्रस्तुत किया? तो रॉबर्ट ओडी, रॉबर्ट ओडी। प्रश्न नंबर 113, निम्नांकित में से किसने यह कहा कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कानून का शासन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की जंगल को चिड़ियाघर में बदल देगा? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से संबंधित ये प्रश्न, ये कहा वुड्रो विल्सन ने। वुड्रो विल्सन ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कानून का शासन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के जंगल को चिड़ियाघर में बदल देगा।
प्रश्न नंबर 114 देखिए, निम्नांकित विचारकों में से किस विचारक ने यह तर्क दिया है कि एक राज्य द्वारा प्रधानता स्थापित करने के बाद शांति बनी रहती है? प्राधान्य राज्य में युद्ध लड़ने की आवश्यकता का अभाव होता है तथा अन्य राज्यों में क्षमता का। ये ए एफ के ऑर्गेन्स्की का विचार है। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित काफ़ी प्रश्न हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड काफ़ी प्रश्न प्रश्न यहाँ पे देखे जा रहे हैं। निम्नांकित विचारकों में से कौन ये मानता है कि प्रमुख शक्तियों के बीच शक्ति की समानता युद्ध की संभावना को कम कर देती है? तो यह है जॉन मर्शिमर। जॉन मर्शिमर कहते हैं कि प्रमुख शक्तियों के बीच यदि शक्ति की समानता है तो युद्ध की संभावना कम हो जाती है। जब उनमें शक्ति बराबर होगी तो युद्ध की संभावना कम हो जाती है। 116 निम्नांकित विचारकों में से यह किसका कथन है कि देतांत शांति का जनक नहीं अपितु आणविक संतुलन ही शांति और देतांत दोनों का जनक है। ये शीत युद्ध से संबंधित प्रश्न है। हैंस जे मॉर्गेंथाउ ने यह कहा कि देतांत शांति का जनक नहीं है बल्कि आणविक संतुलन और शांति, आणविक संतुलन ही शांति और देतांत दोनों का जनक है। मॉर्गेंथाउ का ये कथन है। शीत युद्ध से संबंधित हो गया। प्रश्न नंबर 117, निम्नांकित में से किस विचारक ने लोगों के बीच विश्व व्यवस्था को अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की तुलना में अधिक मौलिक और बुनियादी माना? अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की तुलना में अधिक मौलिक और बुनियादी माना किसको? विश्व व्यवस्था को। ये हेडली बुल ने। ठीक है, प्रश्न नंबर 118, निम्नांकित में से किस देश की सेना ने भारत की सहायता से ऑपरेशन ऑल क्लियर संचालित किया? तो किस देश की सेना ने भारत की सहायता से, तो ये देखिए भूटान देश की सेना ने भारत की सहायता से ऑपरेशन ऑल क्लियर अभियान संचालित किया। प्रश्न नंबर 119, निम्नांकित में से किस विचारक ने आवश्यकता के पदानुक्रमिकता के सिद्धांत या विचार को प्रस्तुत किया? अब्राहम मास्लो। 120, निम्नांकित में से कौन सी पुस्तकें हैंस जे मॉर्गेंथाउ द्वारा लिखित हैं? The purpose of American politics, truth and power, in defence of the national interest. तो ऑप्शन नंबर 4 इसमें सही है, मतलब तीनों ही पुस्तक मॉर्गेंथाउ के द्वारा लिखी हुई हैं। The purpose of American politics, truth and power, in defence of the national interest. प्रश्न नंबर 121, निम्नांकित में से कौन ये मानता है कि शक्ति उत्पादक है, अर्थात शक्ति पहचान और व्यक्ति परकता सब्जेक्टिविटी का निर्माण करती है? मिशेल फूको। प्रश्न नंबर 122, निम्नांकित में से किसका यह मत है कि अधिकारों के सार्वभौमिक सिद्धांत की खोज एक भ्रमित खोज है? माइकल वॉल्जर ये कहते हैं कि अधिकारों के सार्वभौमिक सिद्धांत, यूनिवर्सल थ्योरी की जो खोज है वो एक भ्रमित खोज है, मिसगाइडेड है, ठीक है, माइकल वॉल्जर। प्रश्न नंबर 123, निम्नांकित विद्वानों में से किसने अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था को एक व्यक्ति कार्यपालिका कहा? एरेंड लिसफॉर्ड, लिजफॉर्ड ने अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था को एक व्यक्ति कार्यपालिका कहकर पुकारा। प्रश्न नंबर 124, परत केक संघवाद, ठीक है, लेयर केक फेडरलिज्म शब्दावली किस प्रकार के संघवाद के लिए प्रयुक्त होती है? तो दोहरे संघवाद के लिए प्रयुक्त होती है लेयर केक फेडरलिज्म या परत केक संघवाद। प्रश्न नंबर 125, निम्नांकित में से किसने यह मत दिया कि बार-बार विरोधाभास के बावजूद भारत में स्थायी रुझान बहुलवाद, क्षेत्रवाद और विकेंद्रीकरण की ओर है? भारत रुझान बहुलवाद, क्षेत्रवाद और विकेंद्रीकरण की ओर है, ये कहा पॉल ब्रॉस ने। प्रश्न नंबर 126, भारत बनाम इंडिया सर्वप्रथम किसके द्वारा गढ़ा गया? शरद, शरद अनंतराव जोशी के द्वारा, ठीक है, भारत बनाम इंडिया। प्रश्न नंबर 127, निम्नांकित में से कौन सा विचारक स्थापित संप्रभुता एवं अर्जित संप्रभुता में भेद करता है? तो ये करता है दोस्तों थॉमस हॉब्स। स्थापित संप्रभुता एवं अर्जित संप्रभुता, इसमें ये भेद करता है, अंतर करता है थॉमस हॉब्स। प्रश्न नंबर 128, निम्नांकित में से किसने यह कहा था कि भारत में मौलिक अधिकार उसकी राष्ट्रीय सुरक्षा की नींव पर निर्भर करते हैं? अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर ने। भारत में मौलिक अधिकार उसकी राष्ट्रीय सुरक्षा की नींव पर निर्भर करेंगे, अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर ने कहा। प्रश्न नंबर 129, निम्नांकित में से कौन सामाजिक तार्किकता को संघवाद का आधार मानता है? विलियम रिकर। विलियम रिकर महोदय सामाजिक तार्किकता को संघवाद का आधार मानते हैं। प्रश्न नंबर 130, निम्नांकित विद्वानों में से किसने भारत को लोकतांत्रिक विकासात्मक राज्य के रूप में परिभाषित किया? जेम्स मेनर महोदय ने भारत को लोकतांत्रिक विकासात्मक राज्य के रूप में परिभाषित किया। 131, निम्नांकित में से किसका यह मानना रहा कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की विषय वस्तु एक सीमा तक उपनिवेशवाद विरोधी क्रांति की देन थी? ग्रेनवाइल ऑस्टिन।
प्रश्न नंबर 132, निम्नांकित विचारकों में से किसका यह तर्क है कि अधिनायक एक ऐसे व्यक्ति का शासन है जिसने प्रमुख रूप से विरासत द्वारा अपना स्थान प्राप्त नहीं किया, अपितु बल या सहमति से और सामान्यतः दोनों के संयोजन से प्राप्त किया है? ये है अल्फ्रेड कोम्बा का कथन। ठीक है, प्रश्न नंबर 133, निम्नांकित में से कौन सा विचारक ये मानता है कि परंपरागत राजनीतिक वैज्ञानिक सैद्धांतिक कुपोषण तथा तथ्यों के अतिरेक से पीड़ित थे? डेविड ईस्टन, क्योंकि डेविड ईस्टन ने फिर आधुनिक विचार में व्यवहारवाद और उत्तर व्यवहारवाद को दे दिया था। 134, निम्नांकित में से कौन सी भारतीय पंथ निरपेक्षता की विशेषता नहीं मानी जा सकती? यह नैतिक तार्किकता के एक अलग प्रतिमान के प्रति वचनबद्ध नहीं है, ये इसकी विशेषता नहीं है, बल्कि ये बहुमूल्य चरित्र इसका विशिष्ट सामुदायिक अधिकार को भी स्वीकार करती है। यह सिद्धांतवादी अलगाव के विचार के प्रति वचनबद्ध है। प्रश्न नंबर 135, तेलंगाना राज्य विधान परिषद में सीटों की संख्या कितनी है? तो 40। प्रश्न नंबर 136, शब्द राजनीतिक दल भारत के संविधान में पहली बार अंतर्स्थापित किया गया बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा। प्रश्न नंबर 137, निम्नांकित विचारकों में से कौन सा संसाधनों की समानता का खंडन करता है? तो माइकल वाल्जर संसाधनों की समानता का खंडन करता है। प्रश्न नंबर 138, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत प्रावधान है कि राज्य निर्वाचन आयुक्त को राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाएगा? अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ट एक। प्रश्न नंबर एक सौ उनचालीस, निम्नांकित विद्वानों में से किसने सर्वप्रथम संसदीय व्यवस्था को प्रधानमंत्री शासन की संज्ञा दी? रिचर्ड क्रॉसमैन ने। 140, निम्नांकित में से किस स्थान पर भारत के उच्चतम न्यायालय की पीठ पहली बार दिल्ली से बाहर अधिविष्ट हुई थी? हैदराबाद में। प्रश्न नंबर 141, सैमुअल ब्रिटन निम्नांकित में से किसे लोकतंत्र का आर्थिक परिणाम मानता है? तो राजकोषीय घाटा, ठीक है, इसको सैमुअल ब्रिटन लोकतंत्र का आर्थिक परिणाम मानता है। प्रश्न नंबर 142, निम्नांकित में से किसने भीमराव अंबेडकर को प्रारूप समिति की समीक्षा समिति का सभापति निर्वाचित या नियुक्त किया? देखिए प्रश्न कितना जटिल है। तो यहाँ पर प्रारूप संविधान की समीक्षा समिति के सदस्यों ने भीमराव अंबेडकर को प्रारूप संविधान की समीक्षा समिति का सभापति नियुक्त किया था। ठीक है, प्रश्न नंबर 143, निम्नांकित देशों में लोकतंत्र की स्थापना के पूर्व हुई क्रांतियों के संबंध में कौन सा युग्म सही नहीं है? तो ये मिस्र से मखमली क्रांति ये सही नहीं है, बाकी ट्यूनीशिया में चमेली या जैस्मिन क्रांति, म्यांमार में केसरिया क्रांति और कुवैत में नीली क्रांति सही है। प्रश्न नंबर 144 देखिए, निम्नांकित में से किसे जॉन रॉल्स न्याय के सिद्धांत का प्राथमिक विषय की संज्ञा देते हैं? तो ये है मूल संरचना। 145 भारत सरकार कार्य आवंटन नियम 1961 के अनुसार मंत्रिमंडलीय सचिवालय को आवंटित भारत सरकार का कार्य खालिस्तान को आवंटित किया जाता है और सदैव उन्हें आवंटित किया जाएगा। ये है प्रधानमंत्री। ठीक है, प्रश्न नंबर 146, निम्नांकित में से किस विद्वान ने यह मत दिया कि कल्याणकारी राज्य बनाने का कोई भी प्रयास अंततोगत्वा सर्वसत्तावाद को जन्म देगा? फ्रेडरिक हेयक। 147, निम्नांकित में से कौन यह मानता है कि सकारात्मक स्वतंत्रता की अवधारणा के बारे में रूसोवादी रूपरेखा को अपनाने में यह खतरा है कि इससे सर्वाधिकारवाद को बढ़ावा मिल सकता है? Charles Taylor. प्रश्न नंबर 148, निम्नांकित विचारकों में से किसने राजनीतिक निर्णयन की प्रक्रिया में आर्थिक प्रतिरूपों का प्रयोग किया? एंथनी डाउन्स ने प्रयोग किया आर्थिक प्रतिरूपों का। प्रश्न नंबर एक सौ उनचास, निम्नांकित में से किस संसदीय लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में लोकसभा 2019 के लिए सर्वाधिक प्रत्याशी खड़े हुए थे? तो ये था निजामाबाद। प्रश्न नंबर 150 देखिए, निम्नांकित में से किस विद्वान का यह मत है कि भारत में निर्वाचकीय राजनीति में सहभागिता ने जातियों के पद सोपान की जगह जातियों के लोकतंत्र की रचना की है? सुदीप्त कविराज का ये कथन है। ठीक है, तो दोस्तों ये 100 इसमें से हमने 90 से 91 से लेकर 150 मतलब 60 क्वेश्चंस की आपके सामने यहाँ पे बात की है। 60 क्वेश्चंस में आपने ज़्यादातर जो क्वेश्चन देखे होंगे ये आपके इंटरनेशनल रिलेशन या इंटरनेशनल पॉलिटिक्स जो भी है उससे रिलेटेड है। प्लस में फिर आपके यहाँ पर जो विचारक हैं, जो थिंकर्स हैं, जो थिंकर्स हैं उनके ऊपर बहुत सारे प्रश्न इसमें पूछे गए हैं। प्रश्नों का लेवल काफ़ी ऊपर है। तो नेट की परीक्षा यदि आप दे रहे हैं और आपने यहाँ तक इस वीडियो को देखा है तो इन प्रश्नों से आपको कहीं ना कहीं हेल्प जरूर मिलेगी, क्योंकि इसमें जो लोक प्रशासन के प्रश्न हैं वो काफ़ी काफ़ी हद तक नेट की परीक्षा से मिलते जुलते प्रश्न हैं। तो दोस्तों वीडियो नोट से यदि आपको थोड़ी बहुत भी हेल्प मिले किसी भी परीक्षा में HTET के पेपर को समझने में यदि आपने दिया है तो राजनीति विज्ञान को, तो इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में।